हेलो एवरीवन गाइस, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel new Indian era पर। तो गाइस बहुत सारे लोगों ने बोला कि हमें इंजीनियर कैसे बनना है, ये इसके बारे में बताओ। गाइस कसम से कहता हूँ ये वीडियो बहुत ही डिटेल्ड वीडियो है, ईच एंड एवरी इंफॉर्मेशन यहाँ पे आपसे शेयर की जाएगी। बहुत कुछ इंजीनियरिंग एग्जैक्टली क्या होती है, इंजीनियर्स कैसे बनते हैं, सब कुछ आपको यहाँ पे बताया जाएगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना और बहुत सारी डीप डाउन एनालिसिस, मेरा खुद का इसमें एक्सपीरियंस क्या है, सब कुछ आपसे यहाँ पे डिस्कस करूँगा। कैसे जॉब मिलती है, क्या एक्सपीरियंस होता है, किस तरीके से आप कौन सी डिग्री लोगे, सबसे बेस्ट इंजीनियरिंग कैसे होती है, उसको कैसे करना है, कैंपस सिलेक्शन कैसे होना है, कंपनीज में सिलेक्ट कैसे होना है, बहुत सारी चीज़ें मैं आपको बताऊँगा, बहुत कुछ यहाँ पे डिस्कस करूँगा। ठीक है, तो इस वीडियो को कंप्लीटली आप लोग को वॉच करना है और अपने इस वीडियो को अगर आपको अच्छी लगेगी तो लाइक कर देना और कमेंट बॉक्स में आप लोग बता देना कि और आपको न्यू वीडियोस किस चीज़ पे चाहिए, और इस वीडियो को सभी अपने फ्रेंड्स में शेयर कर देना। ठीक है, तो यहाँ पे एकदम एवरीथिंग सब कुछ एक्सप्लेन्ड है। चलो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले। तो गाइस सबसे पहले बता दूं कि अगर आप टेंथ में स्टूडेंट हो, अगर इलेवन ट्वेल्थ के तो आप तो सब जानते हो, ठीक है, और इलेवन ट्वेल्थ के स्टूडेंट को थोड़ा बहुत मैं अभी बताऊंगा, उनके लिए आगे से इन्फॉर्मेशन शुरू होगी। अगर आप टेंथ में हो तो कैसे आप इंजीनियर बनोगे? अगर आपका सपना है कि मैं इंजीनियर बनूंगा, आपकी मम्मी पापा कहते हैं कि हमारा बेटा बेटी जो है इंजीनियर बनेगी, तो वो कैसे बन सकते हो? तो टेंथ के बाद जब आपका अभी फ़िलहाल टेंथ हो गया होगा या फिर आपका पहले ही हो गया होगा, अभी आप टेंथ के बाद ही इंजीनियर बन सकते हो ना। तो आप लोगों को टेंथ में लेना पड़ेगा Science, और जिसमें physics, chemistry और मैथमेटिक्स कंपलसरी सब्जेक्ट होने चाहिए। बाकी आप कोई भी उठा लो सब्जेक्ट, उससे फ़र्क नहीं पड़ता है, लेकिन आपका physics, chemistry और मैथ्स ये सब्जेक्ट कंपलसरी है इंजीनियर बनने के लिए, समझा। टेंथ के बाद Science आपको लेनी पड़ेगी, इस बात को समझना है, और ये सब्जेक्ट उसमें होना ही चाहिए। बाकी आप बाकी की कोई भी सब्जेक्ट पढ़ो, बट ये सब्जेक्ट कंपलसरी है, ये बात आपको क्लियर हो गई होगी। चलो अब मैं आपको बताता हूँ कि एग्जैक्टली इंजीनियर होता क्या है या फिर इंजीनियरिंग क्या होती है। तो जैसे कि अभी आपने क्या किया, एक से लेके दस साल की पढ़ाई की, तो आपको एक से लेके दस साल पढ़ने के बाद टेंथ की आपको अभी क्या मिलेगी, मार्कशीट मिलेगी। मार्कशीट जहाँ पे आपके परसेंटेज लिखे होंगे कि आपके 90% आए या फिर आपके 80% आए या फिर वट एवर 60% आए, या आपकी डिग्री यहाँ पे मार्कशीट लिखी होती है, उसमें परसेंटेज लिखी होती हैं। तो बस my dear वैसे ही आप लोग इलेवन ट्वेल्थ भी करोगे तो आपको एक मार्कशीट मिलेगी, और ट्वेल्थ के बाद आप एक डिग्री करोगे, या तो तीन साल वाली या तो चार साल वाली या तो पाँच साल वाली या तो छः साल वाली, आप डिग्री करोगे। और इसी डिग्री में my dear क्या होता है कि आपको वहाँ पर एक डिग्री की सर्टिफिकेट मिल जाती है। अगर आप इंजीनियरिंग करते हो तो आपको इंजीनियरिंग की डिग्री मिलेगी। जैसे अभी आप लोग HSC board में पढ़ रहे थे टेंथ की, तो टेंथ की डिग्री मिल रही थी। आप इलेवेंथ और ट्वेल्थ में Science पढ़ोगे तो Science वाली आपको मार्कशीट मिलेगी। तो वैसे ही इंजीनियरिंग करोगे तो इंजीनियरिंग वाली डिग्री मिलेगी। तो it is just and degree, इस बात को आपको ध्यान देना है। तो यहाँ पे आपको डिग्री मिलती है इंजीनियरिंग की। अब आप कौन सी इंजीनियरिंग करोगे कैसे आगे बताऊंगा।
बाकी आपका टैलेंट बोलता है दुनिया में कि आपके अंदर टैलेंट क्या है, इस बात को ध्यान रखना। अगर आप सोचते हो कि इंजीनियरिंग एक जॉब है, एक नौकरी है, अगर मैं कर लूँगा तो मुझे जल्दी ही नौकरी, मतलब बस इंजीनियर करते ही मेरे को यहाँ पे इंजीनियरिंग करते ही मेरे को डिग्री मिलेगी और मेरे को नौकरी मिलेगी, ऐसा नहीं होता है। भारत देश में करोड़ों इंजीनियर प्रोड्यूस होते हैं हर साल, बट टैलेंटेड सिर्फ वहाँ से 10-20% ही होते हैं जिनको अच्छी खासी 2 लाख, 4 लाख, 5 लाख, 10 लाख की जॉब मिलती है महीने की। बाकी सब 10-20 हज़ार में ही काम करते हैं। तो टैलेंट इंजीनियरिंग सब करते हैं, बट उसके अंदर टैलेंटेड कौन है वो इंपॉर्टेंट है, इस बात को ध्यान रखना। तो डिग्री सबको मिल जाएगी, इस बात को समझ के रखना। तो ये जब सिर्फ एक डिग्री होती है। अब आप इस डिग्री को कैसे पाओगे? ये जो डिग्री होती है, डिग्री सबको चाहिए होती है इंजीनियरिंग की। भाई अगर इंजीनियरिंग की डिग्री मिल जाएगी तो आपके पीछे टैग लग जाएगा कि हाँ ये इंजीनियरिंग की डिग्री लेके रखा है और ये इंजीनियर है। भले उसको कहीं जॉब ना मिले, कोई उसको कंपनी काम ना दे, बट डिग्री तो इंजीनियरिंग के लिए रखा है ना उस बंदे ने। तो कैसे मिलेगी डिग्री? तो टेंथ के बाद आप लोग को इलेवेंथ या ट्वेल्थ करना है Science के साथ, जैसे कि मैंने बताया physics, chemistry, मैथ्स यानी पीसीएम करना पड़ेगा। उसके बाद क्या होता है यहाँ पे जरा ध्यान दो, इलेवेंथ ट्वेल्थ में जब Science लोगे, अब आपका ट्वेल्थ खत्म हो गया, इलेवेंथ में आपने Science पढ़ लिया, मेहनत करके ट्वेल्थ पास कर लिया अच्छे से, मतलब सत्तर अस्सी परसेंट साठ परसेंट जो भी निकाला। उसके बाद आपके पास दो चांस है। अगर आप महाराष्ट्र के बच्चे हो तो यहाँ पे एक सीटी होती है, हर एक स्टेट में अपनी अपनी सीटी होती है। जैसे राजस्थान में हो तो वहाँ पे उनकी सीटी, गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, साउथ इंडिया में कोई भी स्टेट में चले जाओ, हर जगह वहाँ पे अपनी अपनी खुद की सीईटी होती है। और एक जेई एडवांस का पेपर होता है, और कितने पेपर होते हैं आगे सब बताऊंगा, जो सबसे फेमस है फिलहाल वो सब बता रहा हूँ। तो एक कॉमन एंट्रेंस टेस्ट यानी सीईटी और एक JEE IIT. अब ये दोनों का पेपर आपको बारहवीं के बाद देना होता है। ये सिर्फ एक ही दिन का पेपर होता है और इसमें का सिलेबस वही रहता है जो आपने ग्यारहवीं बारहवीं में पढ़ रखा है, ठीक है। तो जब आप इनका पेपर दोगे तो इन्हें कहते हैं एंट्रेंस एग्जाम। इंजीनियरिंग की डिग्री लेने के लिए कॉलेज में पढ़ाई करनी पड़ती है। तो कॉलेज में पढ़ने के लिए एक आपको एंट्री चाहिए ना भाई, कॉलेज में ऐसे एडमिशन थोड़ी मिलता है। आपको पता है ना, आप ऐसे एडमिशन नहीं करवा सकते जैसे कि स्कूल में जाओ, किसी भी स्कूल में एडमिशन करवा लो, तो ऐसा नहीं होता है। आपको उसके लिए एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ता है और अगर आपके मार्क्स अच्छे हैं तो ही आपको किसी भी कॉलेज में एडमिशन मिलता है। तो जब आप बारहवीं के बाद M S T C T या फिर जे ई I T, ये सब एम सी क्यू के क्वेश्चन होते हैं, यहाँ पे एम सी क्यू क्वेश्चन होते हैं। अब अगर आप M S T C T करते हो तो आपको बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग की डिग्री मिलेगी, बी ई जिसे कहते हैं, ये चार साल की होती है। और अगर आप लोग जे ई आई I T करते हो तो आप लोग को बी टेक की डिग्री मिलती है, that is bachelor of technology.
तो दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों चार चार साल का है। बस फ़र्क सिर्फ इतना है कि अगर आप जेई बारहवीं के बाद आप JEE IIT का पेपर दोगे, एक दिन का पेपर होता है, एमसीक्यू में क्वेश्चन आते हैं, क्रैक कर सकते हो आराम से। तो JEE IIT का अगर आप पेपर देते हो तो आपको भारत देश के अंदर जो गिने चुने टॉप कॉलेज हैं आईआईटी के, कॉलेज का ही नाम होता है आईआईटी वाले कॉलेज, तो आईआईटी के कॉलेज आपको मिलते हैं और बाकी सब फिर नॉर्मल कॉलेज होते हैं। आईआईटी के कॉलेज भारत देश में इंजीनियरिंग करने के लिए सबसे बेस्ट माने जाते हैं। तो आपको आईआईटी की अगर कॉलेज चाहिए तो आपको JEE IIT का पेपर देना पड़ेगा बारहवीं के बाद, और इसमें अच्छी रैंक लानी पड़ेगी। अभी मैं बताऊंगा कौन सी कॉलेज अच्छी होती है, थोड़ा रुक जाओ, सारी कॉलेज की लिस्ट दूंगा जितने भारत देश में है टॉप में सभी सभी। तो जेई के बाद आप बीटेक कर सकते हो और एमएसटी सीटी के बाद आप बीई कर सकते हो। आप कोई भी डिग्री करो, दोनों में सब्जेक्ट सेम होते हैं, बस फर्क इतना होता है कि बीटेक वालों की वैल्यू ज़्यादा होती है और बीई वालों की वैल्यू कम होती है। बीटेक वालों को कैंपस सिलेक्शन जल्दी होता है, बीई वाले को मतलब थोड़ा टाइम लगता है। बाकी अगर आप में टैलेंट है तो आप बीई का बंदा भी बीटेक से ज़्यादा अर्न कर सकता है, क्योंकि टैलेंट दोनों में चाहिए। क्योंकि इंजीनियरिंग मतलब ही होता है टैलेंट और एक्सपीरियंस और ज्ञान, नॉलेज होना, सब कुछ पढ़ाई करना। तो ये बात आई थिंक आपको समझ गया होगा। आपको पता है आप JEE IIT के थ्रू बहुत सारे बच्चे bachelor of technology, bachelor of मतलब architecture, bachelor of fashion technology, bachelor of planning, ये सभी चार चार साल के कोर्स इंजीनियरिंग के कोर्स ही होते हैं। बट ज़्यादा फेमस दुनिया के बहुत सारे बच्चे बीटेक करते हैं। आप आर्किटेक्चर भी कर सकते हो, आप फैशन डिजाइनिंग, आप प्लानिंग वाली भी कर सकते हो, सेम तरीके से इनका भी एडमिशन होता है। इस बात को आपको ध्यान रखना है। तीनों की अलग अलग अपनी अपनी वैल्यू है। ज़्यादा लोग बीटेक करते हैं दुनिया में और या तो फिर बीई करते हैं, ठीक है, इस बात को समझना है। चलिए अब मैं आगे बढ़ता हूँ, आई थिंक आपको सब समझ गया होगा। अब देखो, आपको बता दूं कि दुनिया में बहुत सारी फील्ड होती है इंजीनियरिंग की। आपने सुना होगा वो बंदा मैकेनिकल इंजीनियर है, आपने सुना होगा कोई तो बंदा है जो वो इलेक्ट्रिकल इंजीनियर है, कोई कंप्यूटर इंजीनियर है, है ना। तो ये जो बी, आप जब बारहवीं के बाद मान लो आपने सीईटी निकाल दिया या फिर आपने आईआईटी का निकाल लिया, तो आपके सामने ऑप्शन आता है कि अगर आपने आईआईटी निकाला तो आप बीटेक करोगे, सीईटी निकाला तो आप बीई करोगे। सीईटी निकाल के बीटेक नहीं कर सकते और आईआईटी निकाल के बीई कर सकते हो, क्योंकि आईआईटी सबसे बड़ा पेपर होता है। तो आईआईटी निकाल के आप बीई कर सकते हो, बट सीईटी निकाल के आप बीटेक नहीं कर सकते। इस बात को आप ध्यान रखना। सीईटी जो होता है ये स्टेट लेवल पेपर है, आईआईटी जेईई सेंट्रल गवर्नमेंट यानी पूरा भारत देश इसको पेपर देता है, ठीक है, ये बात आपको समझना है। ये स्टेट में महाराष्ट्र गवर्नमेंट सिर्फ इसको लेती है। चलिए अब आपको बता दूं कि जब आप बारहवीं के बाद ये टेस्ट कोई में से आप एक ने निकाल लिया तो उसके बाद आपसे ऑप्शन पूछा जाएगा कि आप बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग या बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी कर तो रहे हो, बट किस फील्ड में करना है, कंप्यूटर इंजीनियरिंग करनी है या कंप्यूटर Science करना है, या मैकेनिकल इंजीनियरिंग करनी है, या फिर सिविल इंजीनियरिंग करनी है, या इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग करनी है, कौन सी इंजीनियरिंग करनी है। तो यही बता रहा हूँ मैं आपको कि बीई और बीटेक में कौन सी इंजीनियरिंग। तो जो कोर है, कोर का मतलब होता है कि जो सबसे ज़्यादा डिमांडेड है, बहुत ज़्यादा इसका स्कोप है, जिसमें बहुत पैसा है, इस वक्त कंप्यूटर Science सबसे ट्रेंड में चल रहा है। कंप्यूटर Science का ही दूसरा नाम है कंप्यूटर इंजीनियरिंग। कोई कोई बंदे इसे सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग भी कहते हैं। तो बात एक ही है, इस बात को ध्यान देना। आपको बता दूं कि अगर आप सीटी से भी एडमिशन लेते हो तो सीटी का 200 मार्क्स का पेपर होता है यहाँ पे बारहवीं के बाद, और इस 200 मार्क्स के पेपर में आप लोगों को 160 के ऊपर निकालना पड़ेगा, तभी कंप्यूटर Science में आपको एडमिशन होगा, और या तो कंप्यूटर इंजीनियरिंग में, वरना एडमिशन नहीं मिलता। जैसे कि आप अभी सुने हो ना कि Science में अगर आप लोग आ, मतलब class 10th में अगर आप लोग 80% या 90 निकालोगे तो आपको Science सब्जेक्ट मिलता है। वैसे मिलने को तो सबको मिल जाता है, बट अच्छा कॉलेज का मिलता है जब आप लोग अच्छे खासे 80-90% निकालते हो, वरना फिर आपको अच्छा कॉलेज टेंथ के बाद मिलता है क्या? नहीं। वैसे ही कंप्यूटर इंजीनियरिंग सबसे बड़ी इंजीनियरिंग मानी जाती है, कंप्यूटर Science जिसे कहते हैं। यही मैंने भी कर रखा है, ठीक है। और यही सेम बहुत सारे बच्चे पूछते सर आपने क्या किया, आपने क्या किया, मैं भी कंप्यूटर Science कर रखा हूँ, ठीक है। यही है, इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा मार्क्स निकालने पड़ते हैं। अगर आप जेई से पेपर देते हो, जेई से भी कर सकते हो, तो आप लोग को करीबन रैंक 2000 के अंदर लानी पड़ेगी, या तो 10,000 के अंदर लानी पड़ेगी। वैसे लाने को तो आप 1 लाख रैंक पे भी कर सकते हो कंप्यूटर Science या computer engineering, but IIT college से करने के लिए 20,000 रैंक से ऊपर लाना पड़ेगा। आप कहोगे सर कॉलेज मैटर नहीं करता है, मैं एग्री करता हूं आपकी बात को, बट याद रहे कि अगर आप किसी आईआईटी के कॉलेज से करते हो तो याद रखो कि वहां पे अच्छी कंपनियां आती हैं, like Google, Microsoft, IBM, Accenture, Capgemini, TCS, ये सब बड़ी बड़ी कंपनियां आती हैं। और ये कंपनी जिस बड़े कॉलेज में ही जाती हैं, क्योंकि बड़े कॉलेज में बड़े अच्छे बच्चे होते हैं। बाकी टैलेंट बोलता है आपका, बट अच्छे कॉलेज में अच्छी कंपनियां आती हैं तो अच्छा कैंपस सिलेक्शन होता है, तो आपको अच्छा जॉब मिलता है, ज़्यादा पगार, ज़्यादा सैलरी वाला जॉब मिलता है। समझ में आया? वरना कंप्यूटर Science अगर आप मान लो आईआईटी बॉम्बे से कर रहे हो, अगर आप लोग वही आईआईटी अगर आप लोग किसी औरंगाबाद या किसी और शहर से दूसरे किसी छोटे से कॉलेज से करोगे तो वहाँ कोई कंपनी सूंघेगी नहीं, वहाँ कंपनी पहुँचती भी नहीं है, कॉलेज का उन्हें नाम भी नहीं पता होता। तो आपको फिर क्या करना होगा, आपको डिग्री लेने के बाद खुद कंपनी में जाना होगा, या तो बेरोजगार बैठोगे। समझा क्या बोल रहा हूँ मैं? अब समझ में आई बातें? तो आईआईटी या मन यानी कि जो आपका जेई का पेपर है बारहवीं के बाद, उसमें अच्छे मार्क्स लाओ, या तो फिर सीटी में अच्छे मार्क्स लाओ। ग्यारहवीं बारहवीं करने के बाद जो इनका टेस्ट होता है या एंट्रेंस टेस्ट में अगर अच्छे मार्क्स लाते हो तो आपको अच्छा कॉलेज मिलेगा। और अच्छा कॉलेज मतलब समझ लो कि 90% समझ लो कि अच्छा कंपनी आपको मिलेगी मिलेगी, ठीक है। जैसे कि अभी हमारे कॉलेज में आया था तो मेरा टीसीएस में सिलेक्शन हुआ। फिलहाल बात अलग है कि मैं जॉब छोड़ दिया, मैं गया ही नहीं, बट अच्छा खासा पैकेज यहाँ पे मिला था, फिफ्टी थाउजेंड पर मंथ के यहाँ पे सैलरीज भी क्रिएट हो रही थी, बट स्टिल मैंने छोड़ दिया बिकॉज मुझे सम डिफरेंट वर्क करना है, मुझे खुद का ओन स्टार्टअप वगैरह बहुत सारी चीज़ें मैं प्लान कर रहा हूँ, तो इस वजह से मैंने इसे लेफ्ट कर दिया, ठीक है। तो आपको भी मैं बताता हूँ कि computer science is core subject, then mechanical, then electrical, then IT, then civil.
ये सारे इंजीनियरिंग सब अपने अपने लेवल में बेस्ट होते हैं। आपको बता दूं कि मैकेनिकल की डिमांड अपनी इंडिया में बहुत कम है, मतलब इंजीनियरिंग करके मैकेनिकल वाले बाहर देश चले जाते हैं, क्योंकि बाहर देश में मैकेनिकल इंजीनियरिंग को ज़्यादा डिमांड है, ज़्यादा वैल्यू है। इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग अपने इंडिया में बेस्ट है। सिविल मतलब वही जो बिल्डिंग के स्ट्रक्चर वगैरह बनाते हैं वो सब सिविल में आते हैं, और आईटी मतलब आईटी नॉर्मल, ठीक है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जिसे कहते हैं, आईटी का मतलब। और इस कंप्यूटर Science को सीएस भी कहते हैं, सीएस, जिसमें आप सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनोगे, यानी कि सॉफ्टवेयर बनाओगे, ऐप बनाओगे, और जैसे यूट्यूब का भी ऐप चल रहा है तो ऐसे आप ऐप बना सकते हो, वेबसाइट बना सकते हो, UI designing, data management, data scientist, है ना, मशीन लर्निंग, ये सब मैंने कर रखा है तो मुझे इसका ज़्यादा आइडिया है, ठीक है, इस बात को आपको समझना है। चलिए अभी आगे बढ़ते हैं। स्पेशलाइजेशन की बात की जाए तो स्पेशलाइजेशन में जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये तो ठीक है कोर सब्जेक्ट है, बट बीई बीटेक जब आप करने जाओगे इन एंट्रेंस को लेने के बाद, तो आपसे जब पूछा जाएगा तो आप कौन कौन से फील्ड हैं, तो सोचो इतने सारे फील्ड अवेलेबल हैं, आप इतने सारी इंजीनियरिंग कर सकते हो। जैसे कि देखो अभी एयरो स्पेस, किसी को अगर मान लो पायलट बनना होगा तो एयरो स्पेस, या फिर मान लो अगर आपको आ, स्पेस में जाना होगा तो एरो स्पेस कर लो। किसी को एग्रीकल्चरिंग में इंजीनियरिंग बीटेक इन एग्रीकल्चर भी होता है, या बीई दोनों, बीई बीटेक दोनों। आर्किटेक्चरल कर सकते हो, ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग कर सकते हो, biological science, biotechnology in engineering, biochemical engineering, computer science जो मैंने कर रखा है ये, फिर सेरेमिक इंजीनियरिंग, केमिकल इंजीनियरिंग बहुत अच्छा है अपने इंडिया में डिमांड है इसकी, सिविल इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग सब बता दिया, इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक अलग अलग है, इलेक्ट्रिकल मतलब जो इलेक्ट्रिसिटी होती है, इलेक्ट्रॉनिक मतलब जो मोबाइल के अंदर सामान लगा होता है ना वो, environmental engineering, electronic and communication, electronic electrical communication, ये सब बहुत सारे इंजीनियरिंग है। ज़्यादा डिमांड आज के वक्त में मटेरियल Science और मेटलर्जिकल इंजीनियरिंग का भी बहुत डिमांड है, ठीक है। बाकी तो आप यहाँ पे देख सकते हो मैकेनिकल है, फिर ओशियन, पेट्रोलियम, दुनियादारी पता नहीं भरे हैं इंजीनियरिंग में, कौन सी इंजीनियरिंग करनी है सब कर सकते हो आप लोग। बट याद रहे ज़्यादा demand computer science, chemical, civil और इलेक्ट्रिकल, और उसके बाद यहाँ पे मेटलर्जिकल और मटेरियल Science, और उसके बाद मैकेनिकल, इनको ज़्यादा डिमांड है। और बाकी अगर आप चाहो तो इन ऊपर में जितने सबकी डिमांड है, बट यहाँ पैसा ज़्यादा लगता है। पैसा कितना लगता है मैं आपको बताता हूँ। याद रहे my dear कि अगर आप इलेवन ट्वेल्थ के बाद कोई भी जेई का पेपर निकालते हो या तो फिर आप सीटी का पेपर निकालते हो, तो सीटी या जेई निकालने के बाद याद रहे आप लोगों को कि आप लोगों को पैसे की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप अच्छा खासा रैंक निकाल लेते हो तो भी आपको कम से कम फोर लाख रुपीज़ तो चाहिए घर में। चार साल के कोर्स के लिए चार लाख रुपीज़ तो चाहिए ही चाहिए मिनिमम। स्कॉलरशिप भी अगर आपको मिल जाती है बट स्टिल, हाँ अगर आपका रिजर्वेशन है, आप एससी कास्ट में आते हो, एसटी कास्ट में आते हो या किसी आप कास्ट में आते हो, और अगर आपका रिजर्वेशन है तो आपका बीस तीस हज़ार में साल का हो जाएगा। वरना अगर आप आईआईटी कॉलेज में जाते हो तो वहाँ पे वन लाख रुपीज़ आपको चाहिए ही चाहिए, वन लाख प्लस। अगर आप दूर से हो तो रहना खाना, मान लो अगर आप कोई बंदा नागपुर से है और आईआईटी बॉम्बे उसको मिल गया तो आईआईटी में आके Mumbai में उसको रहना पड़ेगा, तो वहाँ पे रहना खाना, हॉस्टल खर्चा, कॉलेज की फीस सब देखना पड़ता है, तो वन लाख प्लस खर्चा जाता है। ठीक है, कितना भी स्कॉलरशिप ले लो बट वन लाख रुपीज़ तो मिनिमम लगती है एक साल की फीस। और चार साल का कोर्स होता है ये सब बारहवीं के बाद, बीई बी टेक का। कंप्यूटर Science में और ज़्यादा फीस लगती है। ठीक है, इस बात को आपको समझ के रखना है। तो ये सारी चीज़ें हैं, मैंने आपको बता दी हैं। तो जो फीस का एक लगभग लमसम है वो एक लाख रुपए एक साल का आप पकड़ के चलो। अगर आप अगर जैसे कि आप Mumbai में ही रहते हो तो फिर कोई टेंशन की बात नहीं, आपका खर्चा रहने का खाने का खर्चा कम हो जाएगा। बट हाँ, जो कॉलेज की फ़ीस है वो तो आप पचास हज़ार अस्सी हज़ार जो भी होगी वो भरनी पड़ेगी। और अगर आप S C S T caste से बिलोंग करते हो तो आपके लिए भाई आपको तो भगवान ने बहुत अच्छा दे रखा है, मजे करो। ठीक है, आपकी ज़िंदगी मस्त है यार। ठीक है, समझ रहा है क्या करो। मैं तो ओपन कास्ट था तो मैंने कितनी स्ट्रगल कर रखी है मुझे पता है। कॉलेज की एक एक रुपये फीस भरने के लिए मैंने क्या क्या किया है, कहाँ कहाँ मैंने काम किया है। इवन सिक्योरिटी गार्ड से लेकर के भी मैंने अपने काम किए थे इस डिग्री को पाने के लिए, समझा। तो बहुत कुछ फीस भरनी पड़ती है, बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है। और आज मैं अपने आप में बहुत ही प्राउड फील करता हूँ कि अब मैं बेस्ट हूँ, क्योंकि मैंने इसको ले लिया है और इससे मुझे अच्छी खासी सैलरीज और मेरा खुद का ओन स्टार्टअप बहुत कुछ मैं अपने फील्ड में कर रहा हूँ। मुझे प्राउड है खुद पे। दैट्स सो सिंपल, क्योंकि अगर मैंने हार्ड वर्क किया तो आज वो पे ऑफ हो रहा है। आप लोग भी करोगे, आप लोग का भी होगा। और मुझे गर्व है कि मैं ओपन से बिलोंग करता हूँ, ओपन कैटेगरी से बिलोंग करता हूँ, क्योंकि मैंने मेहनत की है। आपको एक बात बता दूं कि जितने भी, मैं किसी के लिए अगेंस्ट नहीं बोल रहा हूँ, मैं सच्चाई प्रैक्टिकल बंदा हूँ। मैं मैं अपने कॉलेज में प्रैक्टिकल देखा हूँ कि क्या होता है, क्या चीज़ें होती है, कैसे दुनिया चल रही है, किसको कॉलेज में कंपनियां लेती हैं, किसको नहीं लेती हैं। मैंने आपको पहले ही कहा कि टैलेंट बोलता है, टैलेंट को ही कंपनी लेती है। और जो बच्चे JEE IIT में या सीटी में रिजर्वेशन के थ्रू आते हैं उनको ज़्यादा नॉलेज नहीं होता है। तो जब, क्योंकि उनको कम परसेंटेज में एडमिशन मिल जाता है ना, कम परसेंटेज में एडमिशन, कम पैसे में एडमिशन, तो जो कंपनियां होती जब उनसे कुछ पूछती तो उनको आता ही नहीं है। तो आधे बच्चों का कैंपस सिलेक्शन नहीं होता, फिर यही लोग बेरोजगार होते हैं और फिर ये लोग धरना रखते हैं, प्रोटेस्ट करते हैं कि हम हम बेरोजगार हैं, हमें जॉब दो। भाई जब पढ़ोगे नहीं लिखोगे नहीं तो जॉब कैसे मिलेगी? तो दिस इज़ द रियलिटी. मैंने अपने कॉलेज में देखा है, बहुत सारे फ्रेंड लोग को नहीं हुआ कैंपस सिलेक्शन और अब वो बैठे हैं, उनका सिलेक्शन नहीं हो रहा क्योंकि टैलेंट नहीं रहता। ये सच्चाई कह रहा हूँ, प्लीज़ कोई बुरा मत मानो, मैं सच बता रहा हूँ। इसलिए सब बच्चे पढ़ो। अगर किसी को रिजर्वेशन भी है तो ये मत सोचो कि हमें तो रिजर्वेशन है तो हमारा फ़ायदा होगा। प्लीज़ यार, इट्स माई रिक्वेस्ट कि तुम इंडिया के सबसे बेस्ट हो और भारत देश में तुम्हें आगे बढ़ना है। तुम हो तो भारत देश है, हमें एक होकर के एकता के साथ सबको आगे बढ़ना पड़ेगा, तभी मेरे भारत देश का ग्रो होगा, ग्रोथ होगा। तो प्लीज़ यार थोड़ा सा सब लोग पढ़ना, रिजर्वेशन के चक्कर में मत पढ़ो अगर किसी को है भी तो भी। अब आते हैं टॉप कॉलेजेस में। अगर आप मान लो, चलो जैसे कि मेरे जैसे अगर आपने कंप्यूटर Science चूज़ कर लिया तो अब आप आते हो तो कौन से कॉलेज में आपको एडमिशन चाहिए। अब अगर आपको बता दो, अगर आप सीटी के थ्रू, एंट्रेंस के थ्रू अगर आप एडमिशन लेते हो तो ठीक है, अच्छी बात है, सीटी के थ्रू आप एडमिशन ले लो तो आपको नॉर्मल कॉलेज मिलेगा।
बट आपको आईआईटी का कॉलेज नहीं मिलेगा। अगर आपको आईआईटी का कॉलेज चाहिए तो देखो यहाँ पे कितने सारे आईआईटी के कॉलेज अवेलेबल हैं भारत देश में। सबसे टॉप में कौन है? Mumbai, आईआईटी बॉम्बे, जिसका नाम है आईआईटी पवई में प्रेजेंट है, जो Mumbai के बच्चे होंगे उन्हें मालूम होगा। आईआईटी बॉम्बे, आईआईटी रुड़की, जहाँ से अपने Google के सीईओ सुंदर पिचाई पढ़े हैं, रुड़की, आईआईटी रुड़की से। आईआईटी दिल्ली, आईआईटी कानपुर यूपी में है, सबसे टॉप कॉलेज है यूपी में ये, पूरे भारत देश का सबसे टॉप कॉलेज कानपुर, Mumbai, रुड़की, दिल्ली के बाद कानपुर है, यूपी में है ये। मद्रास, आईआईटी मद्रास, आईआईटी, आईआईटी मद्रास से अपने डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी पढ़े हैं। आईआईटी गुवाहाटी, आईआईटी खड़गपुर, बहुत सारे साइंटिस्ट यहाँ से हैं, ठीक है। आईआईटी खड़गपुर से आपने एच, एच सी वर्मा का नाम सुना होगा, और आईआईटी रुड़की, तो यहाँ से वो पढ़े हैं। आईआईटी वाराणसी जो यूपी में है, आईआईटी रोपड़, आईआईटी भुवनेश्वर। अगर मान लो कोई महाराष्ट्र का बंदा, अगर उसको आईआईटी कानपुर मिल गया तो कितना बेस्ट कॉलेज है, यूपी में जाके आप पढ़ सकते हो, कितना भारी कॉलेज है ये, पता है, तरसते हैं लोग आईआईटी के इन कॉलेज को पाने के लिए। तो आप फिर आईआईटी कानपुर में रहने, कानपुर में जाओगे, वहाँ रहोगे, रहने खाने का खर्चा आपको वन लाख प्लस इसीलिए तो आता है, इसीलिए तो बता रहा था। ऐसे इतने सारे आईआईटी मांडी, पटना, इंदौर, दुनिया भर के बहुत सारे कॉलेज हैं। अगर आपको आईआईटी का कॉलेज नहीं मिलता तो आप ट्रिपल आईआईटी का कॉलेज ले सकते हो, जेई के थ्रू ही एडमिशन होता है। ट्रिपल आईआईटी का मतलब होता है कि आ, मतलब इनफॉर्म मतलब आ, मतलब यहाँ पे रहता है Indian Institute of Indian Institute of Information Technology, और आईआईटी का मतलब है in, Indian Institute of Technology. तो आप यहाँ पे इतने सारे आपके सामने कॉलेजेस अवेलेबल है, आप किसी भी कॉलेज से कर सकते हो। इस बात को यहाँ पे आपको ध्यान देना है जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे ग्वालियर, इलाहाबाद, कुरनूल, वडोदरा, कोटा, ऐसे बहुत सारे ट्रिपल आईआईटी के कॉलेज हैं। और अगर आप आईआईटी, ट्रिपल आईआईटी से नहीं मिलते तो एनआईटी से भी कर सकते हो। इतने सारे एनआईटी के कॉलेज अवेलेबल हैं, नेशनल इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या फिर इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी जो है एनआईटी में होता है, तो यहाँ से। और बाकी के अदर कॉलेजेस जो इंडिया में हैं जिसको आईआईटी ओआईटी में नहीं होता, तो ये प्राइवेट कॉलेज हैं। देखो यहाँ पे जो कॉलेज है ये सब गवर्नमेंट कॉलेज हैं, जहाँ पे आपका फीस वन लाख तक जाता है, रहना खाना खर्चा पकड़ के एक साल का, ठीक है। बट जो ये है ना, तो यहाँ पे ये सब प्राइवेट कॉलेज है, like BITS Pilani, O M G, चार लाख पाँच लाख फीस होती है, इनका खुद का पेपर होता है। आप यहाँ पे एडमिशन आईआईटी से भी ले सकते हो, बट बिट्स पिलानी का खुद का पेपर होता है। Delhi college of engineering, V I T Vellore, ठीक है, पीएसजी टेक्नोलॉजी कोयम्बटूर, कोयम्बटूर आप कोई बाहर देश नहीं है, अपने साउथ इंडिया का एक नाम है। National Institute of Engineering Mysore, BITS Ranchi, NSIT New Delhi, सब प्राइवेट कॉलेजेस है, बहुत महंगी कॉलेज और बहुत ही बेस्ट कॉलेजेस मानी जाती है। देखो हमारे कॉलेज, जिस कॉलेज में मैं था, के जे सोमैया Mumbai, तो ये हमारे कॉलेज का नाम है। आप यहाँ से भी कर सकते हो, आप यहाँ पर भी आप डिग्री ले सकते हो। This is my college K J Somaiya Mumbai, आप यहाँ पर भी एडमिशन ले सकते हो। वैसे अगर आप यहाँ से नहीं कर पाते तो इट्स ओके, यहाँ से ले सकते हो। बट फिलहाल मैं अगर मेरी बात करूँ तो मेरी फीस जस्ट यहाँ पे वन लाख रुपीज़ से टू लाख तक गई थी, क्योंकि मेरे मार्क्स थे, परसेंटेज थे और मैंने इनका एंट्रेंस निकाल लिया था, तो इस वजह से मेरे को यहाँ पे एडमिशन ईजिली मिल गया, ठीक है। तो मैं इसलिए तो बोल रहा हूँ मेरी फीस थी, बट मैंने खुद से हार्डवर्क करके खुद से मैंने अपनी फीस पे करी। मैं Mumbai में ही रहता हूँ, तो यहाँ पे मैंने खुद से अपनी मंथ वाइज मंथ वर्क करके मैंने यहाँ पे फीस सारी पे कर डाली।
ठीक है, तो आप लोग भी इस तरीके से यहाँ पे अच्छे से मतलब कर सकते हो, ऐसी कोई बात नहीं, सभी कॉलेज को अपनी अपनी वैल्यू है। अगर आप यहाँ से करते हो ना तो आपको पैकेज और अच्छे मिलते हैं, अगर आप आईआईटी से करते हो तो आपको और अच्छे पैकेज मिलते हैं। सभी का लेवल, जितने यहाँ कॉलेज मेंशन है पूरे ऑल ओवर इंडिया में है ये कॉलेज। आप किसी भी, ऐसा मत सोचना कि मैं नागपुर में हूँ तो मैं Mumbai में क्यों पढ़ूंगा, अगर मैं नागपुर में हूँ तो मैं केजे सोमैया से क्यों नहीं पढ़ सकता। आप कहीं से भी पढ़ सकते हो। प्लीज़ पढ़ाई के लिए कहीं से कहाँ लोग बच्चे ट्रेवल करके जाते हैं यार, यू विल नॉट बिलीव. ठीक है, तो आप कहीं से भी कर सकते हो। और ये जो अदर हमारे कॉलेजेस है गुजरात में, तो ये गुजरात के कॉलेज है, अब जो गुजराती बंदा होगा देख लो। ठीक है, समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ? तो इन बातों को प्लीज़ आप अच्छे से फोकस करके रखो। तो ये सब डिटेल मैंने आपको बता दिया है, ध्यान रखना। अब आगे आते हैं कि आप कैसे पेपर होता है। जैसे कि अगर आपने जेईई मेन का पेपर दिया, सीटी का पेपर तो 200 मार्क्स का होता है, बता दिया मैंने आपको। जेईई मेन का पेपर तो देखो जेई एडवांस से आप दे दोगे, जेई का पेपर अगर आप निकाल लेते हो मेंस का तो आप ये आईआईटी के कॉलेज में पहुंच जाओगे, ट्रिपल आईआईटी, एनआईटी, इन सब में आपको एडमिशन आईआईटी से मिल जाएगा। ठीक है, सब में। तो जेईई मेन का पेपर वन, पेपर टू दो पेपर होता है, जहाँ पे मैथ्स physics chemistry होती है, मैथ्स physics chemistry और मैथ्स एप्टीट्यूड ड्राइंग टेस्ट। जो ये ड्राइंग टेस्ट है ना, ये बैचलर ऑफ जो आर्किटेक्चर था, बी आर जो लिखा था ना, वो वो ये डिग्री के लिए होता है, और ये वाला पेपर बी टेक के लिए रहता है। तो ये बात आप ध्यान रखना, अगर आप बी टेक करते हो तो ये पेपर दोगे, अगर बी आर करते हो ना बारहवीं के बाद तो ये वाला। बाद बाद में आप देखो यहाँ पे आपका ये जेई एडवांस पेपर होता है, आप निकालो मार्क्स, आप देख लो अच्छे से। अगर आप लोग देखो इस कॉलेज में ये बिट्स पिलानी में एडमिशन लेना चाहते हो तो यहाँ पे देखो इनका देखो बिट सेट करके एक पेपर होता है, यहाँ पे आपको बिट सेट का पेपर दोगे, यहाँ से पहुंच सकते हो। अगर देखो आप इस वीआईटी कॉलेज में देखो वीआईटी वेल्लोरे, इस कॉलेज से अगर आपको एडमिशन चाहिए यहाँ पे तो आप इनका खुद का देखो ये वाला एंट्रेंस एग्जाम दे सकते हो। ऐसे सिम्बायोसिस, एसआरएम, नाटा, ये सारे एंट्रेंस टेस्ट होते हैं। ऐसा नहीं कि सिर्फ JEE IIT ही होता है। आप लोग अभी तक जेई सुने रहोगे, सिर्फ JEE IIT और सीटी नहीं होता है, आप इतने सारे एग्जाम सब दे सकते हो, कोई भी एग्जाम। हाँ याद रहे कि जेईई मेन और जेई एडवांस एक ही पेपर होता है। जेईई मेन निकालने के बाद जेई एडवांस देना पड़ता है, फिर जाके आपको एडमिशन मिलता है। एस आर एम, नाटा, ये सब आपके पेपर आप यहाँ पे देख सकते हो, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस बात को आपको समझ के रखना है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। समझ गया अच्छे से? चलो अब आते हैं गाइस इंपॉर्टेंट फैक्ट। आपको सारी इंफॉर्मेशन मैंने इंजीनियरिंग की दे दी है कि दसवीं के बाद से ग्यारहवीं बारहवीं जाओगे, बारहवीं में Science लेना पड़ेगा, उसके बाद एंट्रेंस टेस्ट लाइक सीईटी और या तो फिर जेई दोगे पेपर, ठीक है। और जेई के साथ साथ आप चाहो तो नाटा पेपर दे दो, नाटा है, बिट सेट है, ये सब पेपर भी देखिए अलग अलग कॉलेज में एडमिशन ले सकते हो। आप एक बार ग्यारहवीं बारहवीं अच्छे से करो और स्टडी करो, सब आपको खुद ही समझ जाएगा। इंपॉर्टेंट फैक्ट ये है कि आपको बता दूं कि अगर कॉलेज में आपको जॉब अच्छी कंपनी में चाहिए तो कैंपस सिलेक्शन जरूर करवा लेना।
ग्यारहवीं बारहवीं के बाद कैंपस सिलेक्शन के लिए कुछ भी करके कैंपस सिलेक्शन के लिए मरना। तो पहली बात तो कैंपस सिलेक्शन जो है ये आप लोगों का तभी होगा जब आप, पहली बात तो देखो, अगर आपको अच्छी कंपनी चाहिए लाइक Google, माइक्रोसॉफ्ट, टीसीएस यानी टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज, फिर इन्फोसिस और फिर ऐसे बहुत सारे एक्सेंचर और माइक्रोसॉफ्ट, आईबीएम, ऐसी बड़ी बड़ी कंपनी चाहिए अगर आपको मान लो कंप्यूटर Science में जो फील्ड है, तो आप लोग को बड़े कॉलेज में जाना होगा। बड़े कॉलेज के लिए आपको एंट्रेंस में ज़्यादा परसेंटेज निकालने होंगे, तब जाके आपको अच्छा खासा कॉलेज मिलेगा, समझा। और फिर बड़े कॉलेज में बड़ी कंपनियां आती हैं और फिर आपका इंटरव्यू होता है आपकी चार साल की डिग्री के बाद, और आपका कैंपस में सिलेक्शन हो जाता है। और आपको कैंपस सिलेक्शन मतलब कंपनी से ही कॉलेज उठा लेती है बच्चों को और जॉब लग जाता है, जॉब ढूंढना नहीं पड़ता, ठीक है। तो ये कैंपस सिलेक्शन अगर होगा तो आपको आराम से one lakh rupees per month की सैलरी पचास हज़ार चालीस हज़ार मिल जाएगी यार इजीली। मुझे ही कुछ फिफ्टी के की मिल गई तो उसमें क्या है, तो आपको ईजिली मिल जाती है। बट स्टिल मैंने छोड़ दिया। आपको पता है मैंने इतनी भारी कंपनी टीसीएस की जॉब मैंने छोड़ दी, सोचो, you will not believe. <laughs> But इसमें मेरा दूसरा काम था, मैंने लेफ्ट कर दिया, अभी जस्ट लॉकडाउन में ही मैंने लेफ्ट कर दिया Mumbai में, ठीक है। तो ये कैंपस सिलेक्शन आप करवा लेना। कैंपस सिलेक्शन तभी होगा जब आपके अंदर टैलेंट होगा। आप कितनी भी अच्छी इंजीनियरिंग कर लो, आपके टेंथ में ट्वेल्थ में कितने भी अच्छे मार्क्स आ जाएं, बट अगर आपको टैलेंट नहीं होगा ना, तो वहाँ पे आपको जब इंटरव्यू में जाओगे तो आप फुसकी बॉम्ब निकल जाओगे, आप फुस उतर जाओगे, ठीक है। ये बात आपको ध्यान देना है। और यही रीजन है कि जितने भी रिजर्वेशन के बच्चे होते हैं वो पढ़ाई नहीं करते, उनको लगता है कि हम रिजर्वेशन के थ्रू सब कुछ कर लेंगे, बट डिग्री तक ही उनको सिर्फ एडमिशन रिजर्वेशन से मिलता है, बाद में उनको कोई एडमिशन देता ही नहीं है, तो उनको बाद में प्रॉब्लम हो जाती है। तो कैंपस सिलेक्शन को थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है अच्छे से। टैलेंट बोलता है, इस बात को समझना। टैलेंट का मतलब यहाँ पे ये चीज़ है कि मैं आपको बता दूं कि इस वक्त मेरे यूट्यूब में करीबन तीन लाख तीस हज़ार से ज़्यादा बच्चे हैं। मैं इस वक्त करीबन चार ऑफलाइन क्लासेस पढ़ा रहा हूँ। मैं अन अकेडमी में टीचर हूँ एंड मैं नून अकेडमी में टीचर हूँ, दोनों जगह मैं टीचर हूँ, इस वक्त टीचिंग करता हूँ मैं। और मेरा खुद का यहाँ पे चैनल है जहाँ पे तीन लाख से ज़्यादा बच्चे हैं। मैं खुद का खुद का ओन स्टार्टअप चालू कर रहा हूँ। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो अब आप ही बताओ जरा कि यहाँ पे मुझे इंजीनियरिंग की क्या जरूरत पड़ रही है, मेरा कंप्यूटर Science का कोई यूज हो रहा है मेरे लिए? अभी तो फिलहाल नहीं है। हाँ, अगर मैं वो फिफ्टी के पर मंथ वाली अगर मैं जॉब ज्वाइन कर लेता मेरा कैंपस सिलेक्शन होने के बाद, तो मुझे बिंदास तरीके से क्या होता, मेरा अच्छा खासा वहाँ पे सारे सिस्टम हो जाती, ठीक है। तो मेरे लिए यहाँ पे कंप्यूटर Science का जो मेरा था, यानी कि मैं जावा, पाइथन, जो C plus plus, H T M L और सी एस एस, ये सब मैं जो सीख रखा हूँ, app development, web development, U I designing, data scientist, जो भी जो भी चीज़ें मैंने सीख रखी है, तो ये सब मेरे काम आता। आप लोग मेरे यूट्यूब के अबाउट में जाके पढ़ सकते हो कि मैंने क्या क्या सीखा है, ठीक है। यूट्यूब चैनल में क्लिक करके अबाउट में जाओ, अबाउट में जैसे वीडियो प्लेलिस्ट होती है ना, वैसे अबाउट होता है, अबाउट में जाके आप पढ़ सकते हो कि मैंने वहाँ पे क्या क्या करा। वो सारी लैंग्वेज से मेरा वहाँ पे काम होता। फिर फिर भी फिलहाल अभी मैं बहुत सारे अलग अलग फ्रीलांसिंग के थ्रू बहुत सारी चीज़ें कर रहा हूँ जिसमें मेरा यूज होता है बहुत सारी सिटी की। बट मैं जो मेरा इंटरेस्ट है वाईटी में, यूट्यूब में था, बच्चों को पढ़ाना है, ठीक है, बा, बाकी सारी चीज़ें हैं। मेरा ऑफलाइन क्लासेस है, तीन से चार ऑफलाइन क्लासेस चल रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें हैं। और अगर रही बात मेरे एज की, तो जस्ट ट्वेंटी से ट्वेंटी वन है। तो एज पहली बात मैटर नहीं करता कि आप कितने छोटे हो, कितने बड़े हो, आप कैसे दिखते हो, इससे फ़र्क नहीं होता है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपका इंटरेस्ट कहाँ है।
तो ये बात आप ध्यान रखना अच्छे से, कितनी भी बड़ी डिग्री कर लो, वही तो कहते हैं कि इंजीनियर्स हमेशा इंजीनियरिंग छोड़ के सब करते हैं। <laughs> ठीक है, क्योंकि जॉब अच्छी खासी मिल जाती है अगर आपने टैलेंट है तो, आपने पढ़ाई लिखाई दिल से की है तो, बट आपका इंटरेस्ट जहां होता है वहां आप अच्छा खासा अर्न कर लोगे, आप अच्छी खासी कमाई कर लोगे। समझ गया? तो इसमें कोई जलन की बात नहीं है, बट स्टिल मैंने आपको यहाँ पे सब डिटेल में बताया है ईच एंड एवरीथिंग। तो इस बात को आपको ध्यान रखना, ठीक है। तो टैलेंट और इंटरेस्ट आपके अंदर होना चाहिए, तो आप ना कुछ भी कर सकते हो। डिग्री इंजीनियर्स के अला-, जो इंजीनियर्स होते हैं वो इंजीनियरिंग के अलावा ज़्यादा कुछ करते हैं, ठीक है। तो आप अपना, अपना खुद का स्टार्टअप खोल सकते हो, किसी की कंपनी में काम करना है तो अच्छी कंपनी में जाना होगा तो अच्छा खासा रिजल्ट लाओगे तब सब कुछ होगा। तो ये सारा फैक्ट मैंने इंजीनियर्स के बारे में सब कुछ बता दिया, वरना इंजीनियर दस हज़ार में भी काम करता है कहीं, जब उसको सिलेक्शन नहीं होता तो दस से बीस हज़ार में भी उसको सैलरी, इतना पैसा भरने के बाद बीस हज़ार में ही उसको काम करना पड़ता है। तो ये रियल फैक्ट है। कैंपस सिलेक्शन नहीं हुआ तो आप, आपकी ज़िंदगी समझो कि दस बीस हज़ार तीस हज़ार में आपकी अटक गई, ठीक है। इस बात को आपको समझ के रखना है। चलिए, तो कोई बड़ी बात नहीं थी, ये सब कुछ मैंने आपको समझा दिया है डिटेल में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बता देना और लाइक कर देना यार, अपने फ्रेंड्स में शेयर कर देना एक बार। It's my request. Thank you so much for watching this video. अगर आप चाहो तो मुझे इंस्टाग्राम में प्रशांत अंडर स्कोर टी नाइन इस आईडी में फॉलो कर सकते हो। तो मिलेंगे अगले वाले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, bye to all of you, take care.